हेलो गाईच मैं हुरीना और मेरी चैनल परदिल से स्वागत करती हूँ तो दोस्तो आज मैं बनाने वाली हूँ सजना साक की दाल तो अभी हम बनाने के लिए स्टार्ट करते हैं तो सजना साग की डाल बनाने के लिए मैं सजना पत्ता को सुखा कर रखी हूँ, उसको हम ग्राइंडर जार में या सिल्बटा में पीश के बनाएंगे, और सजना साग में बहुत सारा विटामीन होता है, और उसको हमारा उडिसा में कहते हैं मुनगा गुणया, तो अभी हम उ सजना पत्ता को ग्रेंडर कर रही हूं और जूली में भाद बन रहा है दोस्तों मैं सजना साक को पीश के लेकर आ चुकी हूं अभी रेसिपी बनने क लिए स्टार्ट करूंगी और क्या-क्या लेते हैं उसको बनने के लिए क्या-क्या इंग्रियान चाहिए मैं आप लोगों को बताती हूँ अभी के लिए मैं क्या क्या लिया हूँ सजना का पत्ता, दो हरी मीज, चार बड़ा साइच का टमाटर, बैगन, धनिया, जीरा, हल्दी, मीज पाउडर, लेसून, प्याज तो पहला का मैं चुली पर कढ़ाई को गरम करना, गरम होने के बाद हम उसमें डालेंगे तेल, आपके पास जो तेल होगी, आप उसी तेल को डालिए, तो मेरे पास रिफाइन का तेल है, तो मैं रिफाइन का तेल डाल रहे हूँ रिफाइन तेल गरम होगी, अभी मैं दो हरी मीज डार रहे हूँ, हरी मीज थोड़ा थोड़ा फ्राय होने के बाद हम उसमें डालेंगे प्याज, तो मैं एक बड़ा साइज का प्याज लिया हूँ, तो अभी मैं प्याज को डार रहे हूँ, प्याज थोड़ा सा लाल होने तब गुंजना है और लाल हो जाएगा तो हुमस में आने की ले सुन ले सुन अभी अच्छे से मीक्स करती है तेल के साथ एक बैगान लिया हूँ उसमें डालने के लिए तो मैं बैगान को डाल चुकी हूँ अभी अच्छे से वाइगान को भूनते है दो मिनिट होने तक टोमाटर चार बड़ा सैज का टोमाटर लिया हूँ उसमें डालने के लिए सबजी में टोमाटर जितना जयदा डालेंगे हो उतना ही स्वादिश्ट बनता है और खाने के लिए बहुत ही स्वादिश्ट होता है आब लोग भी जरूर ट्राय किजिए बनाने के लिए और खाईए और मैं सज बोर रही हूँ या जूट बोर रही हूँ तो आपको खाएंगे तो पता चलेगा ना मेरी बनाने से थोड़ी ना पता चलेगा आप लोग खाएंगे बनाके तो पता चलेगा छोटी शीखा में मुर्गा सक्को तोड के लेयाना और सुखा के रखना उसको थोड़ा सा सील वट्टा या ग्रैंडर में पीश केर उसको पाउडर येसे बनाना और उसका रेशिपि बनाना तब ही में डार्रियों मसला जीरा धनिया शेर्षूं मीद पाउडर हल्दी तो अभी मसला को अच्छे से मिक्स करती है अधा कूख हो चुका है डाइगवन आटोमाटर्ट पाइंधा लिए स्वादनसर नमक को अच्छे से मिक्स करती है दो कप जी से पानी डालेंगी तो अभी मैं दो कप जी से पानी डालेंगी तो अभी मैं जी से पानी डालेंगी जादा पतला नहीं बनाना है या जादा मूटा नहीं बनाना है मेडियम सइच का बनाना है तो अभी मैं डालेंगी हो सजना का पत्ता को अभी उसको अच्छी से मीक्स करना है अभी मैं अच्छी से मीक्स होगी अभी हम डालती है धनिया का पत्ता पांच मिनिट होने के बाद हम उसको चूली से निकालेंगे और वो बन के रेडी हो जाएगा तो गाइस देखिए मेरा सजना साथ का दाल बन गया है कितना संदर बना है और क्या मस्त बना है आप लोग भी जरूर ट्राय किजिए बनाने के लिए तो अभी मैं चूली पर कढ़ाई को गरम की हूँ अभी हम हरी मिर्च को डालते है तो मैं दो हरी मिर्च लिया हूँ ताग में डालने के लिए तो मेरी माँ कटिंग कर रहे हैं तो अभी चुली पर कड़ाई पर डाल दिये हैं हो मर्ट की थोड़ा साय होने के बाद हम इसमें ला लेंगे स्वेशु का साथ तो अभी में डालें स्वेशु का साथ को में बहुत ज्यादा विटामीन मिलता है आप लोग जरूर दिन में एक बार साथ खाईए सुभा के टाइम करीर सुष्ट रखने के लिए दिन में एक बार साथ खाना जरूरी है आप लोग जितना भी माज मशली सब्सब्सब्सब्सब्स जो भी खाते है फिर धीन में एक बार साथ जरूर खाईए नहीं खाना पुभा के टाइम खाना उश्ट अर्शादन सर्नमक तो तो माटर दे शुकी हों अब यह उसको मीच करते है और साथ से कितना पानी बाहर में कर रही है तो दोस्तो देखिए मेरी सजना साक की डाल और सेशुका साक सब कुछ बनके रेडी हो गई है अभी हम खाने के लिए मिद्रादाजी को खाने के लिए मैं निकालती हूँ तो गाईच हम लोग औरिसा में रहते हैं हर दिर हिंदी नहीं बोलते हैं हमारी गाओ में सब लोग औरिया में बात करते हैं तो हमारी हिंदी बोलने से आप लोगों कुछ समझ नहीं आएगा तो हमको माप कर देना तो गाईच मैं आपके लिए ही हिंदी बोलती हूं क्योंकि आप लोगों को समझ नहीं आएगा ओडिया तो इसलिए मैं हिंदी बोलती हूं तो गाईच आज की मेरी वीडियो आपको कैसी लगी जरूर कमेंट करना तो अभी में और मेरी माँ खा रहे हैं दोनों साथ मिलकर तो दोस्तों आज की मेरी सजना पत्ता कि दाल आपको कैसी लगी कमेंट करना और जो भी नहीं है मेरी चैनल पर मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर तो बाई बाई गाई फिर मिलते हैं अलग वीडियो में नेक्स डिये फिर में एक नई रेसिपी लेके आंगे आपके लिए तो बाई बाई गाई